कई बार हमें बहुत प्रयत्न करने के बाद भी हमारे कार्य में सिद्धि नहीं मिलती है, हमारे संकल्प पूरे नहीं होते। जैसे हमारे कई तरह के संकल्प होते हैं। यूँ कहे आप अगर विद्यार्थी हैं तो आपकी विद्या अर्जित करने में या किसी परीक्षा को पास करने में या अच्छे नंबर लाने में आपके संकल्प पूरे नहीं हो रहे। अगर आप कर्म कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, बिजनेस में संकल्प पूरे नहीं हो रहे। अगर आप नौकरी कर रहे हैं, नौकरी में आपको सफलता नहीं मिल रही है, या फिर घर में आपसी कलह हो या कई तरह के वाद विवाद हो, तंत्र बाधा हो, हर बाधा हो, हर तरह की बाधाओं में यह यंत्र कार्य कर सकता है। देखिए, किसी भी संकल्प को या किसी भी कार्य को सिद्ध करने के लिए सर्वप्रथम इम्पोर्टेंट है आपके कर्म, आपका ध्येय, आपका निश्चय, आपकी दृढ़ता और आपके मेहनत। अगर आप अपने संकल्प को पूरा करने के लिए दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ कर्म करते हैं, मेहनत करते हैं, तो आपको सफलता मिलनी है। लेकिन साथ ही साथ आप तंत्र का सहारा ले सकते हैं, लेकिन तंत्र तभी काम करते हैं जब आप कर्म करते हैं या आप मेहनत करते हैं। अगर आप प्रयत्न नहीं करेंगे तो तंत्र आपके लिए कुछ नहीं कर पाएगा। चाहे कोई भी यंत्र हो, कोई भी मंत्र हो, कोई भी तंत्र हो, आपको प्रयत्न करना होगा। आप पूरी मेहनत, पूरी लगन से, इच्छा शक्ति के साथ प्रयत्न करें और फिर आप तंत्र का सहारा लें, तभी तंत्र आपको सहायता करेंगे। अब बात करते हैं सर्व कार्य सिद्धि होने का यंत्र। यह एक ऐसा यंत्र है जिसे आपको भोजपत्र पर सिंदूर, कुमकुम, कस्तूरी से लिखे। प्रयत्न करें कि अगर वो तांबे का पात्र हो, अगर तांबे का पात्र ना हो तो आप एक काम कर सकते हैं, आप एक भोजपत्र लें, भोजपत्र पे शुभ दिन या शुभ समय पर सिंदूर, कुमकुम और कस्तूरी से इस यंत्र को बनावें, अर्थात तीनों को मिक्स करके उनसे आप यंत्र बनाएं और यंत्र बनने के पश्चात आप उसका पूजन करें। पूजन की विधि बहुत ही सरल है। आपके जो भी इष्ट देव होंगे, आप जिनकी भी साधना करते हैं, जिनकी पूजा करते हैं, आप उनका आह्वान करें और उनका जप करें। जप करके आप इसमें शक्ति भरें यंत्र में। यही नहीं, आप इसमें गूगल, दीप, धूप और अगरबत्ती से भी पूजन करें। जब आप कम से कम एक माला करें, अगर दस माला कर सकते हैं तो बहुत ही अति उत्तम रहेगा। और उसके पश्चात आप इस यंत्र को पहन लेवे, इससे आपके सभी कार्य सिद्ध होने लगेंगे। अगर घर में कुछ बाधा हो तो आप यह इस यंत्र को बना करके ताम्र पात्र पर अति उत्तम होगा। अगर वो संभव नहीं है तो भोजपत्र पर बना करके पूजा करके दस माला करके आप उसको अपने मंदिर के स्थान पर रख दें और प्रार्थना करें कि हमारी मुरादें पूरी हो।
अगर आप नौकरी पे जाते हैं, बिजनेस पे जाते हैं, विद्यार्थी, आप इसे जेब में भी रख सकते हैं और ताबीज में डालकर गले में भी पहन सकते हैं। यही नहीं, आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि अगर आप डेली अपने उस इष्ट मंत्र का जप करके, जैसे ओम नमः शिवाय हो गया, ओम दुम दुर्गाय नमः हो गया, ओम श्री हनुमते नमः हो गया, जो भी आपका इष्ट मंत्र है उसका आह्वान करें, उसकी पूजा करें और फिर उसको आप इन्हें दिखाएं इस यंत्र पे, तब यह कार्य करता है। इस यंत्र को समक्ष रख के आप जप करें कि ये यंत्र कार्य करे, या ताबीज हो तो ताबीज आप पहने रहे और जप करें, तब आपको अवश्य लाभ मिलेगा और आपके सर्व कार्य धीरे-धीरे सिद्ध होंगे।